हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Samsung Galaxy F15 Android mobile phone में आपके मोबाइल फ़ोन का अगर वाईफाई जो है वो कनेक्टेड होने पर भी अगर वाईफाई का इंटरनेट नहीं चल रहा है तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए आप वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए, सबसे पहले तो आपको अपने फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट कर लेना है, ठीक है। अगला काम ये करना है कि आपके फ़ोन में फाइल का ऐप होता है, इस फाइल के ऐप को ओपन करना है। इसमें आपको नीचे की साइड यहाँ पे ना नीचे की साइड में आपको ये ऑप्शन मिलता है ऐप्स का, ये वाला ऐप्स का ये ऑप्शन टैप करना है। अब इसके अंदर आपको सबसे ऊपर ही आपको सिस्टम ऐप का ये ऑप्शन टैप करना है, ठीक है। अब आपको इस वाले पेज में ना नीचे आना है, ठीक है ना। नीचे आइए सबसे नीचे, तो यहाँ पर आपको जो है एक ऑप्शन मिलता है मेटा सर्विस का, ठीक है। मैं आपको यहाँ पे दिखा भी देता हूँ। तो ये वाला ऑप्शन मिलता है मेटा सर्विस, इसे सिलेक्ट करना है। अब इसके अगले पेज में आपको नीचे की साइड में स्टोरेज, स्टोरेज का ये ऑप्शन टैप करना है। अब यहाँ पर आपको नीचे क्लियर कैच का ये ऑप्शन टैप करना है, तो आपका कैच के सामने वाला डेटा जीरो हो जाता है, ठीक है। अब आपको बैक पेज पे जाना है। अब इसके भी बैक पेज पे जाना है, तो आपने जो मेटा सर्विस सेलेक्ट किया था ना, इसी पेज में आपको जो है सबसे ऊपर आना है, ठीक है ना। सबसे ऊपर आएंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है एंड्रॉइड सिस्टम, ये वाला एंड्रॉइड सिस्टम ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है। अब इसके अंदर भी आपको नीचे स्टोरेज का ये ऑप्शन टैप करना है। यहाँ पर भी आपको नीचे क्लियर कैच पे टैप करना है, तो आपका कैच के सामने वाला डेटा जीरो हो जाता है, ठीक है ना। अब देखिए अगला काम ये करना है, मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि अपडेट है या नहीं है। पहले फोन का इंटरनेट चालू रखना है, इसके बाद फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसमें सबसे ऊपर सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में सॉफ्टवेयर अपडेट आपको लिखना है, ठीक है। आपको नीचे सॉफ्टवेयर अपडेट का ऑप्शन शो होता है, इसे टैप करना है। अब यहाँ पे डाउनलोड एंड इंस्टॉल पे टैप करना है। अब यहाँ पर आपको कोई भी डाउनलोड का बटन या इंस्टॉल या फिर अपडेट का बटन दिखाई देता है तो उसे आपको टैप करके फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, ठीक है ना। अब देखिए अगला काम ये करना है, मोबाइल फोन को रीसेट करना है। देखिए दोस्तों यहाँ पे मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस अगर काम नहीं करते हैं तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फोन को रीसेट करने के लिए फोन का आप सेटिंग पेज ओपन करिए, सबसे ऊपर आपको सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे ऑप्शन मिलता है फैक्ट्री डेटा और रीसेट, इसे टैप करना है। आपका फोन डायरेक्टली आपको सेटिंग में लाएगा। फैक्ट्री डेटा और रीसेट पे टैप करेंगे तो अगले पेज में सबसे नीचे रीसेट का ये वाला ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका फोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन का जो डेटा है उसका बैकअप ले लीजिए अपने फोन में। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। तो ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद फोन को रीसेट करना है, ठीक है ना। तो मेरे बताए हुए प्रोसेस आप यूज करेंगे तो इससे आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है।